पूरी रिपोर्ट ओडिशा के बालासोर जिले में बीत शुकरवार को भयानक रेल हादसा हुआ हादसा इतना भयानकर था कि ट्रेन की भूगिया पूरी तरह पलट गई खबर के मुताबिक बालासोर के बहनागा बाजार इस्टेशन के पास शालीमार चिन्ने कोरोमंडल एक्सप्रेस बैंगलूर हादा एक्सप्रेस समेट एक माल गाड़ी आपस में टकरा गई इस भयानकर रेद्रुगटना में 288 जाने जा चुकी हैं वहीं सेखडो लोग घायल बताय जा रही हैं जबकि कुछ लोगों का अतापता ही नहीं है एक रिपोर्ट के अनुसार बालासोर के बहनागा बाजार इस्टेशन के पास शाम करीब 6 बजकर 50 मिनट पर शालीमार चिन्नई कोरोमंडल एक्सप्रेस मेंल लाइन की बजाए लूप लाइन वे घुस गई और वहां खड़ी माल गाड़ी से टकरा गई जिससे कोरोमंडल एक्सप्रेस के 15 से 17 डब्डे पलट गए और इनमें कुछ डब्डे बगल की ट्रेक पर बिखर गए इसके बाद करीब शाम 7 बजे बैंगलूरू हावडा सुपरफास्ट ट्रेन ट्रेक पर बिखडे कोरोमंडल ट्रेन के कोचिस से टकरा गई जिससे हावडा सुपरफास्ट के कुछ डिब्डे पलट गए और ये भीशन रेल दुरगटना हुई वहीं इस भीशन रेल हादसे पर परधान मंतरी मोदी ओडिसा के मुख्यमंतरी समेत कई राज्यों के मुख्यमंतरियों ने दुख जताया है वहीं देल मंतरी अश्वनी वैश्णव ने इस भीशन रेल दुरगटना की सीवियाई जाच की बात कही थी जिसके बाद सीवियाई ने पूरे मामले की जाच प्राणब कर दी है वैसे तो इस रेल दुरगटना में जान गवाने वाले लोगों को नयाय नहे मिल सकता परंतु सरकार को इस पूरे मामले की निस्पक्ष जाच के साथ साथ इस भीशन दुरगटना के जिम्मेदार लोगों को कड़ी से कड़ी सजा दिलानी चाहिए जिसे भविशे में ये रेल दुरगटना कभी नहीं होगी धन्यवाद